दोस्तों आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कैसे हम अपने कीबोर्ड पर बैकग्राउंड इमेज लगाते हैं, अपनी फ़ोटो लगाते हैं अपने कीबोर्ड पर। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए सबसे पहले हम मैं आपको दिखा देता हूँ व्हाट्सएप पे जाके, ठीक है, टाइपिंग करके कि हमारे कीबोर्ड पर अभी कोई भी बैकग्राउंड वगैरह कुछ भी नहीं है। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पर टाइप ओपन करता हूँ, देखिए कुछ भी नहीं है बैकग्राउंड में। ठीक है, तो अब इसके बाद से हमें एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है जी बोर्ड, जो basically most of the cases में आपके मोबाइल में होगा ही। तो हम सर्च में सर्च करेंगे कीबोर्ड। ठीक है दोस्तों, सेटिंग में जाकर सर्च में करेंगे कीबोर्ड, उसके बाद से यहाँ पर करंट कीबोर्ड पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर करंट कीबोर्ड पर फिर दोबारा हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जी बोर्ड आएगा। आप में अगर जी बोर्ड होगा तो बस उसे इनेबल कर लीजिएगा। ठीक है, जी बोर्ड को सेलेक्ट करके नीचे चूज कीबोर्ड पर क्लिक कर देना है। ठीक है, अगर आप में जी बोर्ड नहीं है सिस्टम में पहले से तो हम जाके सीधे इसे गूगल प्ले स्टोर से जी बोर्ड इंस्टॉल कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, जी बोर्ड आप सर्च करेंगे टॉप पर आ जाएगा। ठीक है, या फिर इसका लिंक अब मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, वहाँ से भी जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे में अपडेट का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि इस पहले ऑलरेडी डाउनलोडेड है। ठीक है, तो इसको मैं यहाँ से अपडेट कर लेता हूँ। ठीक है, अपडेट करने के बाद से इस ऐप को, हालांकि ये ऐप तो इंस्टॉल्ड है ही, तो मैं फिर सेटिंग को ओपन करूँगा कि करंट कीबोर्ड पर क्लिक करूँगा, फिर यहाँ पर करंट कीबोर्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं जी बोर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद से चूज कीबोर्ड पर नीचे क्लिक कर देंगे। चूज कीबोर्ड पर क्लिक करने के बाद से यहाँ पर सेटिंग पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद से हम यहाँ पर थीम पर क्लिक करेंगे। ठीक है दोस्तों, टॉप से तीसरा ऑप्शन थीम पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद से माई थीम्स में प्लस का जो आइकन आ रहा है वहाँ पर हम क्लिक करेंगे। वहाँ पर क्लिक करने के बाद से ये रीडायरेक्ट कर देगा हमारे गैलरी में। ठीक है, यहाँ से हम जो भी फ़ोटो वगैरह चाहते हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, कौन कोई भी आप फ़ोटो वगैरह ले, मैं सलमान खान का ही दिखाने के लिए आपको ले ले रहा हूँ। इसको आप इधर उधर कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। फिर उसके बाद से नीचे नेक्स्ट के बटन पर हम क्लिक कर देंगे सेट करने के बाद से। फिर उसके बाद से ऐसा आ रहा है कि ऐसा प्रीव्यू आ रहा है, ऊपर आ रहा है देखिए एडजस्ट ब्राइटनेस, आप ब्राइटनेस चाहें तो इसका बढ़ा सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ब्राइटनेस एडजस्ट करने के बाद से हम नीचे डन के बटन पर क्लिक कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये सेट हो जाएगा। डन पर हमने क्लिक कर दिया, फिर ऐसा आ जाएगा की बॉर्डर्स अप्लाई, तो हम यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारे कीबोर्ड के बैकग्राउंड में हमारा इमेज लग चुका है। अब यहाँ से हम बैक जाते हैं और आपको कीबोर्ड में ओपन करके दिखाता हूँ। ठीक है, फिर हम व्हाट्सअप को ही ओपन कर लेते हैं। ठीक है, व्हाट्सअप को ओपन कर लेते हैं, टाइप हम यहाँ पे क्लिक करेंगे एक बार तो हमारा कीबोर्ड आ जाएगा। देखिए बैकग्राउंड में सलमान खान का इमेज रखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, मैंने आपको बता दिया इसका ब्राइटनेस आप डार्क कर सकते थे, लाइट कर सकते थे, जितना इमेज आप चाहते थे उसके हिसाब से रख लेते थे। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.